प्रमुद्दा है जो बेंकिंग फ्राड होते हैं जो किसी भी प्रकार से आपके खाते से पैसा निकाल लिया जाता है ट्रांजेक्शन करवा लिया जाते हैं कुछ लालच दे कर उस प्रकार की इस्तिती में क्या करें उसके लिए एक बड़ी अच्छी तातकालिक व्यवस्ता ह जो बहुत कम लोगों को भी मालूम है इसमें MHA ने एक नंबर जारी किया है ये नंबर में आपको कई बार दो या तीन बार रिपीट करूँगा 155-260 ये नंबर है 155-260 फोन नंबर रहिए 155-260 ये नंबर को नोट डाउन करके रखिए कभी भी किसी भी कारण वश अगर कोई फ्राड होता है आपके साथ तो तत्काल इस नंबर पर फोन लगाईए उस रेइस्टर नंबर से जो रेइस्टर नंबर बेंकिंग में बेंकिंगिंग के ट्राणजएक्शन के लिए आपने रेइस्टर Kiya हुआ है उस नंबर से आप फोन लगाएंगे तबी काम हो पा आप वह फोन का बताईंगे तो आप से कुछ जयनकारिया नी जाएंगी, जैसे आपका नाम, आपका फोन नंबर, बेंक खाता, कार्ड नंबर, वालेट जिसमें पैसे कटे हैं, जिसमें गया है, आदी त्यादी, वह जयनकारिया आप बता सकते हैं, पिन वगेरा आप Cyber Crime Bureau है वो और जितने भी banking portal है including Reserve Bank Reserve Bank, सारे banks, सारे जितने भी UPI हैं, जितने भी financial transaction के portal हैं यह सब इससे जुड़े हुए हैं ततकाल आपका message, इन सभी banking संस्थानों को चला जाता है banking agencies को चला जाता है क्योंकि जब fraud होता है एक bank से दूसरे bank के में transaction होने में थोड़ा time लगता है, यह bank अपनी formality करता है, फिर वो दूसरे को transfer करता है, फिर वो bank करता है तब जाके तो, वो duration का जो समय उसमें अगर इनके पास message पहुच गया, तो आपका पेसा उस पूरे route में कहीं भी रुख जाएगा अगर मालीजे एक bank से चल दिया है, दूसरे bank तक जाने के लिए तो उस route पर रोग दिया जाएगा, आपका पेसा आपको वापस आ जाएगा मैं आपकी जानकरी में रखना चाहूंगा कि इस नंबर के आने से करोड़ो रुपए वापस कराए गए हैं, MHA द्वारा और साइबर पुलिस द्वारा, करोड़ो रुपए वापस हुए हैं, लोगों को ये मालूम नहीं है, 155-260 ये एक ऐसा नंबर है, इसमें आप इसको नेशनल साइबर क्राइम रिपोर्टिंग पॉर्टल है, इस पॉर्टल पर आप अपनी एप्लिकेशन, अपनी शिकाहत दर्ज कर दें, वो पॉर्टल एक्टिव होके सारी सर्च करता है, सारा सब कुछ निकालता है, और उसके बाद में आपके पैसे वापस कराने की प्रक् या फिर उन्हों को आइडेंटिफाई कर लिया जाता है जिनने बाद में बाद में